आपके माउस का cursor अगर आपका डिसअपियर हो गया है, शो नहीं हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे करोगे? और ट्रस्ट मी, इस वीडियो को देखने के बाद जो आपका ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाने वाला है।
आपको करना क्या है कि आपको अपने कंप्यूटर माने आपको अपने laptop में एक्सटर्नल माउस को आपको कनेक्ट कर लेना है। एक्सटर्नल माउस को आपको कनेक्ट कर लेना है और कनेक्ट करने के बाद और आपके सामने यहाँ पे माउस का cursor आपके सामने शो होने लगेगा। अगर बाय the way आपके पास एक्सटर्नल माउस वगैरह नहीं है तो आप यहाँ पे कीबोर्ड का भी हेल्प ले सकते हैं। आप कीबोर्ड में सिर्फ आप कीबोर्ड के टैब बटन को आप प्रेस करोगे, जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको टैब बटन आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड की ओर दिख रहा होगा, तो आपको इस टैब बटन को प्रेस करना है और आपको राइट साइड की ओर आपको अप डाउन राइट लेफ्ट का आपको बटन यहाँ पे शो हो रहा होगा, तो आपको उसे सिंपली यहाँ पे प्रेस करना है। और आपका जो आपका जो ये है, आप कीबोर्ड की भी हेल्प से आप इस प्रोसेस को मैंने अप्लाई कर सकते हैं। जो जो मैं प्रोसेसेस बताऊंगा सिक्स प्रोसेसेस, तो उसे आप कीबोर्ड के भी हेल्प से आप अप्लाई कर सकते हैं, मैंने परफॉर्म कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सटर्नल माउस है तो आप एक्सटर्नल माउस भी लगा सकते हैं। तो आपको सबसे पहला मैं जो प्रोसेस है वो मैं प्रोसेस बताता हूँ कि सबसे पहला प्रोसेस में आपको करना क्या है। आपको सबसे पहला प्रोसेस में अपने कीबोर्ड में अल्ट प्लस F4 button को प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद और आपके सामने कुछ इस तरह का आपके सामने एक विंडो शो होगा, आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन शो होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे रीस्टार्ट पे आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है और यहाँ पे ओके कर देना है और आपका जो सिस्टम है वो रीस्टार्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि रीस्टार्ट करने से भी जो ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम जो आपका ये सॉल्व हो जाता है। ये पहला प्रोसेस हो गया। अब मैं आपको सेकंड प्रोसेस बताता हूं कि सेकंड प्रोसेस में आपको करना क्या है। आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज प्लस आर बटन को प्रेस करना है और आपके सामने रन प्रोग्राम आपके सामने ओपन हो जाएगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे ये कमांड को आपको यहाँ पे टाइप करना है D E V M G M T dot M S C. आपको इस कमांड को आपको यहाँ पे टाइप करना है और आपको इसे ओके करना है या आप इंटर प्रेस कर सकते हो। और आपके सामने यहाँ पे डिवाइस मैनेजर का आपके सामने एक ही तरह का ऑप्शन आपके सामने शो हो जाएगा। अब आपको करना क्या है कि जैसे आप अपने, अगर आप अपने कीबोर्ड के यूज कर रहे हैं, आप यहाँ पे एक्सटर्नल माउस अगर आप यूज नहीं कर रहे हो, अपने कीबोर्ड की यूज कर रहे हो, तो यहाँ पे आपको यहाँ पे mic and other pointing devices वाले ऑप्शन में आपको जाना है। तो वो आप कैसे जाओगे, अब अपने कीबोर्ड की हेल्प से आपको करना क्या है कि आपको अपने कीबोर्ड में टैब बटन को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको करना क्या है कि आपको डाउन बटन जो है आपको यहाँ पे प्रेस करना है और यहाँ पे आपका जो ये है आपका डाउनवर्ड की ओर आपका आएगा। और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे mic and other pointing devices का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको करना क्या है कि आपको अपने राइट साइड वाले बटन को प्रेस करना है। जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन आपको यहाँ पे डाउनवर्ड की ओर देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में जाना है और इस वाले ऑप्शन में जाने के बाद अब आपको अपने laptop के अपने laptop के कीबोर्ड में F N plus control button को प्रेस करना है और आपके सामने यहाँ पे कुछ इस तरह का आपके सामने ऑप्शन आपके सामने शो हो जाएगा। अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे इसके प्रॉपर्टीज में चले जाना है। जैसे मैं यहाँ पे इसके प्रॉपर्टीज में चला जाता हूँ प्रॉपर्टीज में जाने के बाद और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको ड्राइवर का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा, सेकंड नंबर ऑप्शन। तो आपको अपने कीबोर्ड में ही टैब बटन को यहाँ पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो जनरल का यहाँ पे जो ऑप्शन यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। अब आपको करना क्या है कि आपको अपने कीबोर्ड में राइट साइड वाले बटन को आपको यहाँ पे प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद और आप यहाँ पे ड्राइवर वाले ऑप्शन में आ जाओगे। अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे टैब बटन को आपको यहाँ पे प्रेस करना है और आपको यहाँ पे तीन बार और आपको यहाँ पे टैब बटन को यहाँ पे प्रेस करना है। जैसे मैं यहाँ पे प्रेस करता हूँ, जैसे आप जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो ये ऑप्शन है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन डिसेबल डिवाइस का, ये अभी मेरा हाइड है। अगर बाय the way आपका यहाँ पे ये हाइड नहीं रहता है और यहाँ पे ये डिसेबल रहता है तो आपको करना क्या है कि आपको इसे इनेबल कर देना है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि डिसेबल रहने के कारण भी आपका जो पॉइंटिंग डिवाइस है, जो आपका माउस जो है, mouse cursor जो है, वो आपका डिसअपेयर हो जाता है। तो आपको यहाँ पे इसे इनेबल्ड कर लेना है और इनेबल करने के बाद आपको इसे ओके कर देना है और इसे क्लोज कर देना है। अब मैं आपको यहाँ पे थर्ड प्रोसेस बताता हूँ कि थर्ड प्रोसेस में आपको करना क्या है। आपको थर्ड प्रोसेस में भी आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज प्लस आर बटन को प्रेस करना है और यहाँ पे जो ये ऑप्शन है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे, आपको इस कमांड में चले जाना है। इस कमांड में जाने के बाद अब आपको यहाँ पे वापस से यहाँ पे इस ऑप्शन में आना है। माउस वाले जो ऑप्शन है, माउस का जो आइकन आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, इसके प्रॉपर्टीज में आपको वापस से चले जाना है। वापस से जाने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे रोल बैक ड्राइवर का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, थर्ड नंबर ऑप्शन। अगर बाय the way आपका जो सेकेंड नंबर मैं ऑप्शन बताया हूँ, सेकेंड नंबर जो प्रोसेस मैं बताया हूँ, उससे परफॉर्म करने के बाद अगर आपका सॉल्व नहीं होता है तो यहाँ पे आपको ये थर्ड नंबर वाला प्रोसेस को आपको यहाँ पे अप्लाई करना है, परफॉर्म करना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे रोल बैक ड्राइवर का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल मेरा ये हाइड है, अगर बाय the way आपका हाइड नहीं रहता है तो आपको इस पर क्लिक करना है और आपका जो ड्राइवर जो है वो आपका सॉल्व हो जाएगा, जो आपका जो प्रॉब्लम है वो आपका सॉल्व हो जाएगा। अब मैं आपको फोर्थ नंबर प्रोसेस बताता हूँ कि फोर्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना क्या है। फोर्थ नंबर प्रोसेस में भी आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन में आ जाना है और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको अपडेट ड्राइवर का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद और आपके सामने कुछ इस तरह का आपके सामने एक ऑप्शन शो होगा और आपको यहाँ पे सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो हो रहा होगा, फर्स्ट नंबर ऑप्शन, तो आपको इस पे क्लिक करना है और आपका जो लेटेस्ट ड्राइवर जो है आपके सिस्टम का वो यहाँ पे अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा, यानी वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा और इंस्टॉल होने के बाद जो ये आपका प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलिए ये मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। अगर इसके करने के बावजूद भी, अगर आपको इसको अपडेट करने के बावजूद भी अगर आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो अब मैं आपको फिफ्थ नंबर प्रोसेस बताता हूँ कि फिफ्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना क्या है। फिफ्थ नंबर प्रोसेस में आपको करना ये है कि आपको अपने स्टार्ट मेन्यू में जाना है और यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल आपको यहाँ पे टाइप करके सर्च करना है।
जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको कंट्रोल पैनल का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पे इंटर प्रेस करना है और यहाँ पे मेरा जो कंट्रोल पैनल है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो गया है। अब आपको करना है क्या है कि जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको रिकवरी का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। और इससे पहले तो मैं आपको बता दूं, अगर बाय the way आपके सामने कंट्रोल पैनल का कुछ इस तरह का इंटरफेस होता है तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे टॉप पर देखोगे यहाँ पे व्यू बाय कैटेगरी का यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्टेड है, तो आपको इसे लार्ज आइकन्स कर लेना है और आपको इस रिकवरी वाले ऑप्शन में चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो रिकवरी का ऑप्शन है और आपको यहाँ पे ये सेकंड नंबर ऑप्शन में चले जाना है, ओपन सिस्टम रजिस्टर का ऑप्शन आपको यहाँ पे दिख रहा हो, तो आपको इस ऑप्शन में जाना है। इस ऑप्शन पे जाने के बाद और आपके सामने रिस्टोर से रिलेटेड कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा और आपको करना क्या है कि आपको इसे नेक्स्ट करना है। और मैं आपको बता दूं कि जिन लोगों को मालूम नहीं है कि रिस्टोर करने से क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं कि रिस्टोर करने से क्या होगा कि आपका जो सिस्टम है वो एक दो दिन पीछे चला जाएगा। जितना भी आप यहाँ पे रिस्टोर सिस्टम में आप यहाँ पे जो भी टाइम यहाँ पे सेट करोगे, जो भी डेट आप यहाँ पे सेट करोगे, सेलेक्ट करोगे, तो यहाँ पे आपका जो सिस्टम है वो उतना ही दिन पीछे चला जाएगा। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, जैसे मैं इसे नेक्स्ट करता हूं, नेक्स्ट करने के बाद जैसे आप यहां पे देखोगे यहां पे आपको 29/1/2023 का यहाँ पे डेट आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। और आज का जो डेट है, टुडे का जो डेट है, आप यहाँ पे देख सकते हो 4/2/2023 यहाँ पे डेट है। तो यहाँ पे मेरा ये डेट शो हो रहा है, एक ही अभी फिलहाल डेट शो हो रहा है, सिंगल ही डेट यहाँ पे शो हो रहा है। तो मैं यहाँ पे इस डेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे जो डेट है ये मेरा दो तीन दिन, मैंने पाँच छः दिन पीछे का ये डेट है, तो मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे नेक्स्ट का यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है। जैसे मैं इसे नेक्स्ट करता हूँ और यहाँ पे आपको सी ड्राइव का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस सी ड्राइव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसे फिनिश कर देना है। और आपका जो सिस्टम है वो रजिस्टर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। रजिस्टर करने से क्या होगा कि आपका जो सिस्टम है वो दो तीन दिन पीछे, जितना भी डेटा आप यहाँ पे सेट करोगे उतना दिन पीछे चला जाएगा। जैसे मान के चले कि जो आपका जो ये प्रॉब्लम है माउस डिसअपेयर का जो ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपका आ जाया है, दो तीन दिन पीछे आपका ये प्रॉब्लम आपका नहीं था, तो दो तीन दिन पीछे जाने के बाद जो आपका सिस्टम है वो एज it is वैसा ही हो जाएगा। अगर आपका कोई प्रॉब्लम होगा तो वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो आपको इस फिनिश वाले बटन पे क्लिक करना है और आपका जो सिस्टम है वो रिस्टोर होना स्टार्ट हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि रिस्टोर होने में कुछ कुछ लोगों का 15 मिनट का भी टाइम लगता है, कुछ कुछ लोगों का 30 मिनट का भी टाइम लगता है, कुछ कुछ लोगों का कुछ आवर्स का भी टाइम लग जाता है, 2 आवर्स 3 आवर्स का भी टाइम लग जाता है। तो आपको करना क्या है कि आपको इसे कंप्लीटली रिस्टोर कर लेना है। तो ये मेरा फिफ्थ नंबर प्रोसेस हो, प्रोसेस हो गया। अगर बाय the way मान के चलिए अगर आपका फिफ्थ नंबर प्रोसेस से भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है, तो अब मैं आपको सिक्स नंबर प्रोसेस बताता हूँ कि सिक्स नंबर प्रोसेस में आपको करना क्या है। आपको अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। तो गाइस जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो क्रोम ब्राउजर है यहाँ पे कंप्लीटली ओपन हो चुका है और आपको यहाँ पे टॉप पर आपको यहाँ पे टाइप करके सर्च करना है डेल ड्राइवर।
Then enter press करना है और आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। अब आपको करना क्या है कि आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन में चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपको ये फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इस फर्स्ट वाले ऑप्शन में चले जाना है। और जैसे मैं यहाँ पे डेल ड्राइवर यहाँ पे टाइप करके सर्च किया हूँ, जैसे मैं आपको बताता हूँ डेल ड्राइवर यहाँ पे टाइप करके सर्च किया हूँ, क्योंकि यहाँ पे मेरा जो laptop है, यहाँ पे मेरा जो सिस्टम है वो डेल का है। जो मेरा यहाँ पे laptop है वो डेल कंपनी का है। अगर बाय the way आपको यहाँ पे लिनोवो का laptop आता है तो आपको यहाँ पे लिनोवो ड्राइवर आपको यहाँ पे टाइप करना है। अगर आपका एचपी का आता है तो आपको यहाँ पे एचपी ड्राइवर आपको यहाँ पे टाइप करना है। जिस भी कंपनी का आपका laptop है आपको उस कंपनी का आपको यहाँ पे ड्राइवर को टाइप करना है। अब आपको टाइप कर लेने के बाद अब आपको करना क्या है कि आपको उसके ऑफिशियल वेबसाइट में चले जाना है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डेल का ऑफिशियल वेबसाइट में चला जाता हूँ और आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको एक सर्च बार आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो आपको करना क्या है कि आपको इस सर्च बार में आपको अपने laptop का सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करना है। और आपको मालूम नहीं है कि आपके laptop का सीरियल नंबर क्या है तो आप अपने laptop के नीचे की ओर देखोगे वहाँ पे आपके laptop का सीरियल नंबर, मॉडल नंबर आपको वहाँ पे सभी मेंशन किया हुआ रहेगा। तो आपको उस सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे मैं यहाँ पे अपने मॉडल का, मैंने अपने laptop का सीरियल नंबर को मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ C B seven V D A two, आपको यहाँ पे इसे टाइप करना है। और मैं आपको बता दूं कि आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको ऑटो ऑटो डिटेक्टिव का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपके laptop का जिस भी मॉडल का ये है तो यहाँ पे ऑटो सिलेक्टेड का मॉडल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली इस पर क्लिक कर आप उस ड्राइवर वाले सेक्शन में जा सकते हो। अगर आपको मैनुअल तरीके से आपको डाउनलोड करना है तो आप यहाँ पे यहाँ पे अपने सीरियल नंबर को आप यहाँ पे टाइप कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस पर सर्च पे क्लिक करता हूँ और सर्च पे क्लिक करने के बाद मेरा जिस भी कंपनी का laptop है, जिस भी मॉडल का, जिस भी सीरियल नंबर का यहाँ पर laptop है, यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको करना क्या है कि आपको इस ड्राइवर ड्राइवर एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे जाने के बाद आपको करना क्या है कि आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे चेक फॉर ड्राइवर्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपके laptop में कोई भी ड्राइवर आपका मिसिंग है तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो वो ड्राइवर ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपके सिस्टम में इंस्टॉल हो जाएगा। तो आप इस पर भी क्लिक कर आप उस ड्राइवर को इंस्टॉल कर सकते हो। और जैसे मैं आपको मैनुअली तरीके से बताता हूँ, मैनुअली तरीके से ज़्यादा बेटर है, आप मैनुअली तरीके से ही कीजिएगा। तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मैनुअली का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो आप यहाँ पे इसके राइट साइड में देखोगे आप यहाँ पे फाइंड ड्राइवर का आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद और आपको इसे डाउनलोड की ओर स्क्रॉल डाउन करना है। जैसे मैं यहाँ पे इसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ और यहाँ पे आपको अपने माउस के रिलेटेड आपको यहाँ पे ड्राइवर को फाइंड आउट करना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको मेरा डेल टच पे ड्राइवर का आपको यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा। तो आपको इस ऑप्शन पे करना क्या है कि आपको इस ड्राइवर को आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे इसके राइट साइड में देखोगे यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इसे डाउनलोड करना है और अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। और मैं बता दूं कि आप जिस भी कंपनी का आप ड्राइवर डाउनलोड कर रहे हैं, टच पैड ड्राइवर डाउनलोड कर रहे हैं, जैसे लिनोवो का, एचपी का, तो सभी का प्रोसेस एक जैसा ही है। सभी को स्टेप बाय स्टेप इसी तरह प्रोसेस है। जैसे मैं आपको अपने डेल वाले वेबसाइट में दिखाया हूँ, सभी का प्रोसेस सेम ही है।
फरी सिर्फ आपको वहाँ पे इंटरफेस आपको डिफरेंट देखने को मिलेगा। और अगर आप ड्राइवर डाउनलोड करना है तो मैं और भी कंपनी के रिलेटेड मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो ही बनाया हूँ और मैं उस वीडियो का भी लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाकर उस वीडियो को भी वॉच कर सकते हो कि एचपी का कैसे डाउनलोड होना कर, किया जाता है या लेनोवो का कैसे किया जाता है, आसूस का कैसे किया जाता है, तो आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बता दूंगा सभी का प्रोसेस एक जैसा ही है। तो आपको इसे डाउनलोड करना है और अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद जो आपका ये माउस से रिलेटेड जो ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, टिल then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।